गुड मॉर्निंग बच्चों, हम लोग कल पॉलिटी का एमसीक्यू करीब 55 क्वेश्चन किए थे, ठीक है, और उसमें अभी आर्टिकल से क्वेश्चन सभी और भी हैं, ठीक। तो मैंने बोला था कि ज्योग्राफी तीन दिन की क्लास कंप्लीट होगी तो फोर्थ डे जो होगा वो आपका पॉलिटी का एमसीक्यू होगा, ठीक है। तो अब हम लोग आज से तीन दिन ज्योग्राफी की क्लास करेंगे और फिर उसके बाद से चौथा दिन जो होगा वहाँ हम लोग देखा जाएगा पॉलिटी का क्वेश्चन, ठीक। तो ज्योग्राफी चैप्टर में हम लोगों ने इसके पहले क्या पढ़ा था? इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था उल्का पिंड, ठीक है, उल्काश्म, उल्का, धूमकेतु यानी पुच्छल तारा, ठीक, कुइपर बेल्ट, क्षुद्र ग्रह पट्टी, एस्टेरॉयड बेल्ट। तो ये सारी चीज़ें क्या थी, ये सारी बात हम लोगों ने पिछले वीडियो में कवर किया था, आप जाके उस वीडियो को देख लें, ठीक। और आज का जो वीडियो होगा उसमें हम लोग एक नए चैप्टर में प्रवेश करेंगे और चैप्टर का नाम होगा अक्षांश एवं देशांतर रेखाएं, ठीक। तो हम लोग आज के चैप्टर में देखेंगे अक्षांश एवं देशांतर। तो यहाँ चैप्टर का नाम डालते हैं अक्षांश और और देशांतर। अक्षांश और देशांतर, ये बच्चों हमारे चैप्टर का नाम रहा, ठीक है, ये हमारे चैप्टर का नाम रहा, ठीक। latitude longitude, ठीक है। तो अक्षांश को हम क्या बोलते हैं, लैटिट्यूड, और देशांतर को लॉन्गिट्यूड, ठीक। तो ये हमारे धरातल पे, हमारी पृथ्वी पे जो अक्षांश और देशांतर, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड, जो ये रेखाएं हैं, ये क्या हैं? तो सबसे पहली जो इसमें बात है, तो सबसे पहली बात एक बच्चों ये जान लो कि वास्तव में हमारे यहाँ पे, हमारे इस पृथ्वी पे ऐसी कोई रेखाएं वास्तव में खींची हुई नहीं है, ठीक। ऐसी कोई रेखाएं हमारी पृथ्वी पे खींची हुई नहीं है, ये बात एकदम क्लियर रखो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अगर कहीं घूमने फिरने निकले, ठीक है, तो पता क्या चलेगा कि तुम आप आके बताओ कि आज हम अक्षांश रेखा देख के आए हैं या कर्क रेखा देख के आए हैं, ठीक, मकर रेखा देख के आए हैं, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक। तो पहली बात, ये एक ये एक क्या है, काल्पनिक रेखा है, ठीक है, ये एक काल्पनिक रेखा है, ठीक। अब मैटर आया काल्पनिक रेखाओं का, यानी अक्षांश जो है, अक्षांश और और देशांतर, अक्षांश और देशांतर, इनका निर्माण क्यों हुआ, इनका निर्माण क्यों, ठीक। मूल प्रश्न यह है, इनका निर्माण क्यों, ठीक है। हम लोग जो अक्षांश देशांतर में जो बेसिक बातें हैं वो तो देखा जाएगा, मगर थोड़ा सा हम लोग कॉन्सेप्ट को भी समझें। अब कॉन्सेप्ट में अगर देखें तो पहला प्रश्न यही उठता है कि अक्षांश एवं देशांतर का निर्माण किया क्यों गया। तो बच्चों देखो, किसी भी, किसी भी, किसी भी स्थान का, किसी भी स्थान की दूरी या, या किसी भी स्थान की जलवायु, ठीक है, किसी भी स्थान की दूरी या किसी भी स्थान की जलवायु, ये दोनों कैसी हैं, कैसी हैं और, और क्यों हैं, क्यों हैं, ठीक है। तो, तो इसका, इसका उत्तर, उत्तर अक्षांशीय रेखाओं से प्राप्त होता है। अक्षांशीय, अक्षांशीय रेखाओं से प्राप्त होता है। अब बच्चों थोड़ा सा बात दिमाग में आ रहा होगा कि सर अक्षांशीय रेखाओं से, ठीक है, किसी स्थान की जलवायु कैसी है, किसी स्थान की दूरी क्या है, ठीक, ये बात कैसे समझ में आ रही होगी, कैसे ये तय हो रहा होगा। हम बच्चों आगे चैप्टर में जब बढ़ेंगे, ठीक, तो वहां पे डिटेल में समझाएंगे इस बात को, ठीक। मैंने अभी तक के क्लास में आप लोगों ने एक बात जानी होगी कि मैं हमेशा ये डिसाइड खुद करता हूं कि किस समय आपको क्या बताना है, ठीक ना, किस समय आपको क्या बताना है, क्या जरूरत है आपकी, तो उसके अकॉर्डिंग मैं चीज़ों को समझाता बताता हूं। अभी आपको ये यह नहीं समझना है कि कैसे अक्षांशीय रेखाएं जलवायु का निर्धारण करेगा, ठीक है, कैसे अक्षांशीय रेखाएं जो है स्थान की दूरी का निर्धारण करेंगे, ठीक, और देशांतर रेखा जो है, देशांतर रेखा, देशांतर रेखा ये भी क्या करता है, देशांतर रेखा ये, ये समय का निर्धारण करता है, ठीक है, समय का निर्धारण। देशांतर रेखा क्या करेगा, ये समय का निर्धारण करेगा। तो अब समय का निर्धारण देशांतर रेखा कैसे करेगा, इस बात को भी जानना है हम लोगों को। तो ये तो हम लोग इसी चैप्टर में आगे समझेंगे, देख लेंगे, ठीक है, देख लेंगे। तो अगर हमसे कोई पूछे कि अक्षांश और देशांतर की भूमिका क्या है, तो हम बताएंगे कि किसी स्थान की दूरी मापना हो या किसी स्थान की जलवायु कैसी है, अगर ये जानना हो तो इसमें अक्षांशीय रेखाएं हमारी मदद करते हैं, ठीक। और देशांतरी रेखा जो है, किस देश का क्या समय है, ठीक है, ये अगर डिसाइड करना हो, निर्धारित करना हो, तो ये कौन बताता है, ये देशांतर रेखाएं बताती हैं। एक सामान्य बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक। तो अब हम बात करें आगे इसमें अक्षांशीय रेखाएं और देशांतरी रेखाओं की। तो अक्षांशीय रेखाएं और देशांतरी रेखाओं की बात यहाँ समझना, तो ये बच्चों मैंने अगर ऐसे एक पृथ्वी का ग्लोब बना दिया, ठीक, और यहाँ पे, यहाँ पे एक बीच में ऐसे लाइन खींच दिया, ठीक है, जीरो डिग्री। तो ये देखो, ये क्षैतिज रूप से, क्षैतिज रूप से, ठीक है, यहां लिख देंगे क्षैतिज रूप से ग्लोब पर, ग्लोब पर, ग्लोब पर खींची गई, खींची गई रेखा अक्षांश है, ठीक है, अक्षांश है। तो क्षैतिज रूप से, ठीक है, यानी कि हॉरिजॉन्टल। तो अब हॉरिजॉन्टल रूप में, हॉरिजॉन्टल रूप में यानी ऐसे ऐसे जो रेखाएं खींची गई हैं काल्पनिक हमारी पृथ्वी पे, ठीक, तो इन रेखाओं को ही हम क्या बोलते हैं, अक्षांश, ठीक ना, इन्हें हम क्या बोलते हैं, अक्षांश। तो अब यहां समझना, अब यहां समझना, वास्तव में अगर हम अक्षांश की एक पूर्ण परिभाषा, ठीक है, एक पूर्ण परिभाषा अगर देखें, ठीक है, तो अक्षांश की पूर्ण परिभाषा क्या है, अक्षांश रेखा की पूर्ण परिभाषा क्या है, तो अक्षांश रेखाओं की पूर्ण परिभाषा यह होगी कि पृथ्वी के धरातल के मध्य, पृथ्वी के धरातल के मध्य एक बिंदु से खींची गई कोणीय दूरी क्या कहलाता है, अक्षांश कहलाता है। यहां समझ लें, यहां समझ लें। तो अब ये पृथ्वी का मध्य हो गया, मध्य। अब मान लो यहां, यहां 20 डिग्री, ठीक, यहां से एक रेखा ऐसे खींच दिया, तो अब एक रेखा इधर खींचा, तो अब यहां 20 डिग्री, यहां भी 20 डिग्री कर दिया और इसको ऐसे खींच दिया, ठीक, एक यहां। अब पृथ्वी के केंद्र से मापी गई ये कोणीय दूरी 20 डिग्री की, ठीक, यहां कोणीय दूरी 20 डिग्री की। तो ये अभी क्या है, ये बच्चों कोणीय दूरी जो यहां से यहां माप के खींचा है हमने, तो अभी ये क्या है, अभी ये बेटा है अक्षांश, अभी ये है अक्षांश, ओनली अक्षांश। जब इन्हीं कोणीय दूरी को क्या करेंगे, ठीक है, मिला देंगे, मिला देंगे, यानी कि हम ऐसे कर देंगे, ठीक, ऐसे कर देंगे, तो ये 20 डिग्री पे जो रेखा बनी, तो अब ये रेखा क्या कहलाएगी, ओनली अक्षांश नहीं कहलाएगा, अब ये कहलाएगा अक्षांशीय रेखा, अक्षांशीय रेखा। बात समझ में आई बच्चों? तो 20 डिग्री पे 20 डिग्री, ठीक है, देश बीस डिग्री अक्षांश पे खींची गई रेखा क्या कहलाया, अक्षांशीय रेखा। तो ऐसे ही, ऐसे ही अब जीरो डिग्री के बाद एक डिग्री, तो अब जैसे मान लो यहां पृथ्वी को केंद्र मान के अब यहां ऐसे खींचा गया, ठीक। तो अब ये मान लो मैंने कहा यहां पे एक, तो एक डिग्री, एक डिग्री की कोणीय दूरी, फिर दो डिग्री की कोणीय दूरी, तीन डिग्री की कोणीय दूरी। तो अब करना क्या है, अब इसी को यहां मान लो यही कंडीशन यहां भी है, समझ रहे हो, यही कंडीशन यहां भी है। तो अब क्या है, तो बस इन्हीं को क्या करना है बच्चों, ऐसे लाके मिला दो, मिला दो। तो मिलाओगे जब तो ये बच्चों कुछ इस टाइप से हो जाएगा, कुछ इस टाइप से। तो ये जो बीच का ऐसे मैंने खींच रखा है ये हटाना होगा, ठीक, ये हम यहां समझ लेंगे। तो यानी कि जीरो डिग्री ये हुआ, तो अब यहां हम ऐसे देखेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, अब ऐसे बारह तेरह चौदह पंद्रह करते हुए, ठीक है, ये कहाँ तक आएगा, यहाँ एक बिंदु के रूप में आ जाएगा, ठीक। तो जीरो डिग्री से यहाँ वन से स्टार्ट हुआ, टू करते हुए और यहाँ तक आया ये नब्बे, ठीक। तो ये जो पूरा ऊपर का ये जो पार्ट है बच्चों, तो भूमध्य रेखा इसको हम बोलते हैं। जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा को हम क्या बोलते हैं, हम इसको बच्चों बोलते हैं भूमध्य रेखा। इसको हम क्या बोलते हैं, भूमध्य रेखा, ठीक। इसको हमने क्या कह दिया, इसको हमने कह दिया भूमध्य रेखा। क्यों भूमध्य रेखा कहा? भूमध्य रेखा इसलिए कहा क्योंकि, क्योंकि भू यानी धरातल, ठीक है, इसको ये क्या किया है, ठीक है, मध्य से, मध्य से, ठीक है, बांट दिया है, इसलिए इसको हमने क्या बोला, भूमध्य रेखा बोला, ठीक। तो ये ऐसे इधर भी, इधर भी, तो ऐसे अब नीचे भी आएंगे हम, तो नीचे भी आके जब हम खींचेंगे ऐसे, तो यहाँ आके एक डॉट बन जाएगा, डॉट बन जाएगा, तो नब्बे इधर और नब्बे इधर, ठीक ना। तो ये जो ये पॉइंट जो है ये नब्बे डिग्री, ठीक। तो नब्बे यहाँ, नब्बे इधर, नब्बे इधर, तो कितना हो गया, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी। और जीरो डिग्री जो देशांतर रेखा है, सॉरी जीरो डिग्री जो अक्षांशीय रेखा है जिसको हम भूमध्य रेखा कहते हैं, तो इसको भी काउंट कर लें अगर हम, तो कितना हो गया वन एटी वन, ठीक ना, एक सौ इक्यासी अक्षांशीय रेखा। याद रखना, जब जब पृथ्वी को दो बराबर भागों में ये जीरो डिग्री भूमध्य रेखा, ठीक है, या जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट देता है, तो ऊपर वाला पार्ट बच्चों क्या कहलाता है? ऊपर वाला पार्ट कहलाता है उत्तरी गोलार्ध, नॉर्थ, ठीक है, हेमिस्फीयर, उत्तरी गोलार्ध। और नीचे वाला पार्ट जो है ये क्या कहलाएगा? ये बच्चों कहलाता है दक्षिणी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है, सदर्न हेमिस्फीयर। तो अब ये दो पार्ट में बांट दिया, तो ये ऊपर का जो पार्ट है ये पार्ट बच्चों क्या कहलाया? ये पार्ट कहलाया ये इतना यहां तक, ये उत्तरी गोलार्ध नॉर्थ हेमिस्फीयर, और यहां कहलाया सदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है, दक्षिणी गोलार्ध। तो अब बच्चों समझना, अब बच्चों समझना, ये हमारी जो पृथ्वी पे काल्पनिक रेखाएं जो खींची गई, ठीक, अब ये काल्पनिक रेखाएं खींचा किसने, किसने जो है इस टाइप के रेखाओं की कल्पना किया? तो एक व्यक्ति हैं, वैज्ञानिक हैं, जिनका नाम क्या है, बैहम, ठीक ना। तो बैहम नामक वैज्ञानिक जो हैं, इन्होंने, बैहम नामक वैज्ञानिक ने क्या किया, इन रेखाओं का, काल्पनिक रेखाओं का किया निर्माण। और इन्होंने यहीं तक नहीं किया, देशांतर रेखाओं के बारे में भी बताया, ठीक ना। ये कुछ इस तरह से, ठीक है, ये कुछ इस तरह से देशांतर रेखा जो हमारी पृथ्वी पर, ठीक है, वर्टिकल रूप में खींची गई हैं, यानी कि ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर रूप में खींची गई हैं, तो ये रेखाएं क्या हुई, ठीक है, ये देशांतरी रेखा। तो इन रेखाओं की कल्पना किसने किया है, बेहम नामक वैज्ञानिक ने। तो ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि इन अक्षांश और देशांतरी रेखाओं की कल्पना किसने किया, बेहम ने किया, ठीक। अब बेहम नामक वैज्ञानिक जो हैं, इन्होंने कुछ बात और बताया। क्या बात और बताया? इन्होंने कहा कि हमारी जो पृथ्वी है, पृथ्वी जिसको हम कहते हैं कि गोल है, तो असल में ये गोल नहीं है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं गोल है, तो इन्होंने कहा कि असल में ये गोल नहीं है, ये इसकी आकृति ना गोल है ना अंडाकार है, ठीक है। पृथ्वी की आकृति ना गोल है ना अंडाकार है, ठीक, ना सर्पिलाकार है, तो फिर कैसा है? तो इन्होंने बताया कि पृथ्वी की आकृति, पृथ्वी की आकृति जियोइड के समान है, जियोइड है, ठीक है, जियोइड, ठीक। हिंदी में बोलेंगे इसको भू आभ, भू आभ। तो सर भू आभ का मतलब क्या? तो इन्होंने बताया कि पृथ्वी इधर यहां पे उभरी हुई है और ऊपर हल्की सी क्या है, चपटी है, नीचे हल्की सी क्या है, चपटी है, ठीक। तो ये जो ऊपर से जो चपटी है हल्का सा ये, ठीक है, तो ऊपर आकृति इसकी चपटी और इधर उभरा हुआ है, ठीक है। जैसे अगर हम देखें किसी बॉल को, तो बॉल को बच्चों देखा करो, बॉल जो है बीच से ऐसे उभरा रहता है, ठीक ना। तो जो उभरा रहेगा, ठीक, और ऊपर चपटा रहेगा, तो इस आकृति को गोल आकृति, सर्पिलाकार आकृति या अंडाकार आकृति ऐसा कुछ नहीं बोलते हैं, ठीक है। तो भूगोल की भाषा में, ज्योग्राफी की लैंग्वेज में हम इसको क्या बोलते हैं, हम इसको बोलते हैं भू आभ। तो भू आभ आकृति हमने दिया, और देशांतर और अक्षांशीय रेखाओं की संकल्पना, ठीक है, ये वो भी काल्पनिक, ये कौन किया, ये किया बेहम ने। इतनी बात क्लियर, ठीक, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, चलो ठीक। अब हम थोड़ा सा बस यहां देख लें, ठीक है, अक्षांशीय रेखाएं, अक्षांशीय रेखाएं, तो ये लैटिट्यूड किसको कहते हैं, ठीक। तो बहुत आसान सी बात हो गई कि धरातल पर, धरातल पर विषुवत रेखा के उत्तर और विषुवत रेखा के दक्षिण में पृथ्वी के केंद्र से मापी गई कोणीय दूरी क्या कहलाती है, अक्षांश कहलाती है, ठीक है, अक्षांश कहलाती है। तो यही बात हमें यहाँ पे मेंशन करना है, ठीक है, कि पृथ्वी के, पृथ्वी के धरातल पर, धरातल पर उसके केंद्र से उत्तर या उत्तर या दक्षिण में, दक्षिण में मापकर, मापकर खींची गई, खींची गई कोणीय दूरी, कोणीय दूरी क्या कहलाता है बच्चों, तो ये कहलाता है लैटिट्यूड यानी अक्षांश, ठीक है, अक्षांश कहलाता है, ठीक है, अक्षांश, अक्षांश कहलाता है, ठीक। इतनी बात क्लियर, ठीक। अब जो जीरो डिग्री, जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा है, ये क्या करता है, ये पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट देता है, ठीक है, दो बराबर भागों में बांट देगा। तो अब यहां देखो, अगले पॉइंट को देखें, जीरो डिग्री भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा पृथ्वी को पृथ्वी को दो बराबर भागों में भागों में बांट देती है। ठीक, मैप द्वारा समझ ले तो ये हमारा हो गया अक्षांश, सॉरी पृथ्वी, और ये हमारा हो गया यहाँ अक्षांश। कौन? जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा। इसी को हम क्या बोलेंगे? इसी को हम बोलेंगे भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा। ठीक, भूमध्य रेखा। अच्छा, अब आगे जरा देखें, इसमें आगे देखें तो ये भूमध्य रेखा हो गया। अब जीरो से यहां तक, जीरो से यहां तक 90 डिग्री और जीरो से उत्तरी दक्षिणी गोलार्ध में यहां तक 90 डिग्री, ठीक है, 90 डिग्री। तो 90 90 हो गया 180 और जीरो को मिला लिया तो ये हो गया 181, ठीक है, 181। तो यहां देख लें हम, यहां देख लें तो पृथ्वी पर, पृथ्वी पर कुल, कुल सब शॉर्ट में होगा बच्चों, घबराने की जरूरत नहीं है, लंबा नहीं लिखूंगा। पृथ्वी पर कुल अक्षांशीय रेखा कितना हो गया? तो 181, ठीक, 181। परंतु बच्चों देखो, अक्षांश तो, अक्षांश तो 181 है, ठीक है, अक्षांश तो 181 है, परंतु यहां देखो शब्द यूज हुआ है अक्षांशीय रेखा, ठीक है ना, अक्षांशीय रेखा। तो ये जो अक्षांशीय रेखा है, ठीक, इनकी संख्या वास्तव में 181 न होके कितना है, इनकी संख्या अक्षांशीय रेखाओं की जो संख्या है वो एक सौ उन्यासी। परंतु एग्जामिनर इस तरह से चीजों को, चीजों को समझने या समझाने के मूड में नहीं रहता है, ठीक। तो यहां हमको क्या करना है, तो अक्षांशीय रेखाओं की कुल संख्या 181। तो अब देखो क्या करेगा, अब कह देगा पृथ्वी पर वास्तविक, वास्तविक कुल, वास्तविक कुल अक्षांशीय, अक्षांशीय रेखाओं की संख्या, रेखाओं की संख्या कितनी हो गई, रेखाओं की संख्या हो गई बच्चों एक सौ उन्यासी।
ठीक ना, 179। अब कहोगे सर वास्तविक कुल अक्षांशीय रेखाओं की संख्या 179 क्यों? तो बेटा 179 इसलिए होगा क्योंकि जीरो से अगर हम ऐसे आगे बढ़ते चले जाएं तो आगे बढ़ते बढ़ते, ठीक ना, 1 2 3 4 5 करते करते हम पहुंच जाएंगे यहाँ पे 90, ठीक ना, 90। तो 90 यहाँ, 90 यहाँ, तो 90 90 एक, 90 90 180 और 0 डिग्री भूमध्य रेखा 181। परंतु ये बिंदु का रूप 90 डिग्री जो है ये बिंदु का रूप धारण कर लिया है, इसलिए इस, इसको हम रेखा के रूप में काउंट नहीं करेंगे, ठीक ना, रेखा के रूप में काउंट नहीं करते हैं। परंतु एग्जामिनर क्या कहता है, एग्जामिनर कहता है वास्तविक रेखा के रूप में हम काउंट नहीं करेंगे, तो वास्तविक रेखा के रूप में इसको काउंट नहीं किया जाता है। इस वजह से इन दोनों को क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं। जो जब हम इसको माइनस कर देंगे तो फिर हमारा अक्षांशीय रेखा कितना हो जाता है, 179, ठीक। परंतु बच्चों क्वेश्चन को देखो कुछ इस प्रकार बना देगा। किस प्रकार बनाएगा क्वेश्चन को, कुछ ऐसे बनाएगा, ऐसे बनाएगा, ऑप्शन देगा यहाँ और 178, 179, 181 और 180, ठीक। तो ए बी सी डी। जरा क्वेश्चन को ध्यान से सुनना। क्वेश्चन ये है कि पृथ्वी पर, पृथ्वी पर जीरो डिग्री भूमध्य रेखा को छोड़कर, पृथ्वी पर जीरो डिग्री भूमध्य रेखा को छोड़कर अक्षांशीय रेखाओं की कुल संख्या कितनी, ठीक। तो अब यहाँ ऑप्शन है अक्षांशीय रेखाओं की कुल संख्या कितनी। तो ऐसे परिस्थिति में बच्चों आंसर क्या होने जा रहा है, ऐसी परिस्थिति में आंसर होने जा रहा है 180, ठीक ना, 180। अब ये 180 क्यों हो रहा है, क्योंकि क्वेश्चन ये पूछा है कि जीरो डिग्री, जीरो डिग्री भूमध्य रेखा को छोड़कर, तो जीरो डिग्री भूमध्य रेखा को छोड़कर कुल अक्षांशीय रेखाओं की संख्या, तो 90 और 90 कितना हो गया, 180। ये वाला जीरो डिग्री को काउंट नहीं करेंगे, ठीक। अच्छा, प्रश्न को अगर फिर इस तरह बना दे, प्रश्न को इस तरह बना दे कि जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा को छोड़कर, जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा को छोड़कर पृथ्वी पर खींची गई कुल वास्तविक अक्षांशीय रेखाओं की संख्या। क्वेश्चन को एक बार फिर सुनना है कि जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा को छोड़कर या भूमध्य रेखा को छोड़कर पृथ्वी पर खींची गई कुल अक्षांशीय रेखाओं की संख्या, अक्षांशीय वास्तविक रेखाओं की संख्या। तो अब यहाँ सतर्क रहना, अब यहाँ तीन माइनस होंगे 181। वास्तविक पूछा है तो जब वास्तविक पूछा था तो वास्तविक वाले को देखो बच्चों, मैं यहाँ बता रखा हूं ना 179, तो वास्तविक वाले में 179 बताए हैं तो जीरो डिग्री काउंट है, एक सौ इक्यासी है, ठीक, जीरो डिग्री को लेके नब्बे नब्बे, एक सौ अस्सी, जीरो डिग्री, एक सौ इक्यासी, ये दोनों बिंदु को हटाया तो एक सौ उन्यासी। अब क्या कह रहा है, भूमध्य रेखा को भी छोड़ दो। अब वास्तविक रेखाएं कितनी हैं, अब वास्तविक रेखाएं बच्चों कितनी हो गई, 178, ठीक ना। तो यहाँ आंसर कितना हो गया, ऑप्शन ए, समझ रहे हो, ऑप्शन ए। तो बच्चों कुछ इस तरह से क्वेश्चंस बनेंगे, ठीक है, और इन बातों का हम लोगों को अच्छे से ध्यान रखना होगा, ठीक है। चलो तो अब इसमें हम लोग कुछ और बातों को देखते हैं, कुछ और बातों को, और बातों को। तो और बातें क्या, पृथ्वी पर बात कर ले यहां, दो अक्षांशीय, दो अक्षांशीय रेखाओं के, रेखाओं के बीच की दूरी, दो अक्षांशीय रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होती है? तो बच्चों कितना होता है दो अक्षांशीय रेखाओं के बीच की दूरी? एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह किलोमीटर, ठीक, एक सौ ग्यारह किलोमीटर, ठीक। तो ये जो रेखा मान लो मैंने खींचा, तो दो अक्षांशीय रेखा, अब इसके बीच की ये जो दूरी है, ठीक ना, ये दूरी जो है, ये दूरी कितनी होगी? ये दूरी होगी बच्चों 111 किलोमीटर, ठीक है, बात क्लियर, 111 किलोमीटर ये दूरी हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, अब इसमें आगे देखें, अब इसमें आगे देखें तो 111 किलोमीटर दो अक्षांशीय रेखाओं के बीच की दूरी हो जा रही है, ठीक। ये रेखाएं, अगली बात, अगली बात, ये अक्षांशीय रेखाएं, ये अक्षांशीय रेखाएं एक दूसरे के, एक दूसरे के, के समानांतर, समानांतर होती है, ठीक है। ये एक विशेष बात ध्यान रखना बच्चों कि एक दूसरे के ये क्या होती हैं, समानांतर होती हैं, ठीक है, समानांतर होती हैं, ठीक। दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात यही मेंशन करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा स्पेस, ठीक है, चलो यहाँ शॉर्ट में छोटा सा लिखते हैं। ये अक्षांशीय रेखाएं, ये अक्षांशीय रेखाएं, रेखाएं पूर्ण वृत्त, पूर्ण, पूर्ण वृत्त होती हैं, पूर्ण वृत्त होती हैं। अच्छा, अब ये पूर्ण वृत्त कैसे होती हैं, अब देखो इसको हम ऐसे समझ लेते हैं, ठीक है, इसको ऐसे, जैसे देखो अक्षांशीय रेखाएं जो हैं पूर्ण वृत्त कैसे होती हैं। जैसे मान लो मैंने अभी कहा कि यहां से यहां से ऐसे, ठीक है, एक ऐसे रेखा खींचा गया है, अक्षांशीय रेखा, ठीक। तो ये अगर यहां से बच्चों ऐसे खींचा गया है तो ये ये पीछे भी खींचा गया है, ठीक ना, ये पीछे भी खींचा गया है, तो ये पूरा क्या एक गोल शेप धारण करेगा, यानी कि ये ये कुछ बच्चों देखो ये कुछ इस तरह से होगा, समझ रहे हो, ये कुछ इस तरह से होगा, ऐसे होगा, समझ रहे हो, ये कुछ इस तरह से होगा, ठीक। तो इस वजह से ये क्या कहलाती है, ये अक्षांशीय रेखाएं पूर्ण वृत्त होती हैं। तो अक्षांशीय रेखाओं के बारे में अगर हम यहाँ थोड़ा सा अलग से देखें, अलग से देखें तो, अलग से देखें तो ठीक, अलग से देखें तो ये समानांतर होती हैं एक दूसरे के, शॉर्ट में लिख रहा हूं बच्चों, ये एक दूसरे के, एक दूसरे के समानांतर होती हैं। एक दूसरे के समानांतर होना मतलब क्या कि ये, ठीक। अब देखो बच्चों, ये थोड़ा सा टेक्निकल बात है, मैं थोड़ा सा इसमें बहुत कंफर्ट नहीं हो पाता हूं बच्चों, ये मिटता भी नहीं है, बड़ी समस्या तो ये है, ठीक है। चलो अब देखो समानांतर होती है, जैसे ये मान लो ये एक रेखा खींचा, समझ रहे हो, एक रेखा, तो अब इसके बगल में फिर दूसरी रेखा मैंने खींचा, तीसरी खींचा, चौथी खींचा, पांचवी खींचा, समझ रहे हो। तो ये क्या है, अक्षांशीय रेखाएं एक दूसरे के क्या है, समानांतर हैं। इसी बात को मैं यहां समझाना चाह रहा है, चाह रहा था कि अक्षांशीय रेखाएं क्या हैं, एक दूसरे के ये समानांतर है, ठीक है, समानांतर है, ठीक। दूसरी बात, दूसरी बात ये ये क्षैतिज रूप में, ये क्षैतिज रूप में खींची गई हैं, खींची गई है, ठीक है। दूसरी बात, इनकी, या ऐसे लिख दें, दो अक्षांशीय, दो अक्षांशीय रेखाओं के, रेखाओं के बीच की दूरी, बीच की दूरी, ठीक है, 111 किलोमीटर, 111 किलोमीटर होती है, ठीक है, 111 किलोमीटर होती है। ये बात यहां तक बच्चों क्लियर हो रही है, ठीक, 111 किलोमीटर होती है, ठीक। दूसरी बात, दूसरी बात कि, दूसरी बात, ये, ये पूर्ण, पूर्ण वृत्त होती है, ये पूर्ण वृत्त होती है, ठीक। ये इतनी बात समझ में आई, ठीक। आगे देखें, ठीक, तो अगली बात देखें, दो अक्षांशीय रेखाओं के, दो अक्षांशीय रेखाओं के, ठीक है, यहां समझना बच्चों, दो अक्षांशीय रेखाओं, ये दो अक्षांशीय रेखा हो गया, इन दो अक्ष-, अक्षांशीय रेखाओं के बीच का जो स्थान है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं बच्चों कटिबंध यानी जोन, ठीक ना, इसको हम क्या बोलते हैं, कटिबंध, कटिबंध जोन, ठीक। ये बात यहां मेंशन करेंगे, दो अक्षांशीय, अक्षांशीय रेखाओं के, के बीच की दूरी, बीच की दूरी नहीं लिखेंगे, बीच के स्थान को लिखेंगे, बीच के स्थान को, स्थान को कटिबंध कहते हैं, कहते हैं, ठीक। ये बात क्लियर। अच्छा, अब देखो, अब देखो जो अक्षांशीय रेखाएं होती हैं बच्चों, अक्षांशीय रेखाओं का प्र-, अ, प्रतीक चिन्ह होता है, ठीक ना, अक्षांशीय रेखाओं का प्रतीक चिन्ह होता है जो बहुत हो सकता हो कम बच्चों को मालूम हो। तो देखो इसका प्रतीक चिन्ह जो है, प्रतीक चिन्ह अक्षांशीय रेखाओं का प्रतीक चिन्ह, प्रतीक चिन्ह फी, फी, फी पैसा नहीं, फी बस नामकरण है ये फी। और इसको इस तरह से, इस तरह से इसका चिन्ह होगा, ठीक है, ठीक है, ये, ये इसका प्रतीक चिन्ह होता है, ठीक। इतनी बात क्लियर बच्चों, ये अक्षांशीय रेखाओं के बारे में इतनी बात हम लोगों को अनिवार्य रूप से जाननी थी, जैसा कि एसएससी सीजीएल, मेंस, सीएचएसएल वगैरह वगैरह, ठीक, उन क्वेश्चंस में, पेपर्स में सीजीएल मेंस का विशेष रूप से रहे तो वहां बच्चों देखो ये, ठीक ना, कटिबंध कहते हैं और प्रतीक चिन्ह, ठीक, ये बात जरूरी है, समझ रहे हो, क्योंकि बाकी बातें लगभग लगभग ज्यादा कंपटीटर जानते हैं, समझ रहे हो, तो हमें उन बातों को भी जानना है जहां से क्वेश्चन आते हैं, परंतु ज्यादा लोग कम जानते हैं उस बात को, ठीक है, तभी जो है हम जो है आगे बढ़ पाएंगे, ठीक है, लीड हमको तभी मिलेगी, ठीक। चलो ये इतनी बात हो गई, ठीक है। अब इसमें बच्चों हम लोग बढ़ते हैं आगे, ठीक है, बढ़ते हैं आगे। अब आगे जरा देखा जाए तो हम लोग देखेंगे अब भूमध्य रेखा को, भूमध्य रेखा को, ठीक है। तो भूमध्य रेखा की क्या विशेषता है, ठीक है, चलो भूमध्य रेखा, ठीक, तो ये, ये भूमध्य रेखा, चलो ये भूमध्य रेखा, अब इसमें देखते हैं। अब ये ठीक, ये भूमध्य रेखा हो गया, ठीक है, भूमध्य रेखा, ठीक। तो जीरो डिग्री, जीरो डिग्री भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा, और इसी को कहते हैं बच्चों, इसी को कहते हैं विषुवत रेखा, विषुवत रेखा। अब बात आएगी कि सर विषुवत रेखा इसको क्यों कहते हैं, ठीक है, विषुवत रेखा क्यों कहते हैं। तो बच्चों देखो, हमारा ये जो पृथ्वी है और ये जो विषुवत रेखा है, जो भूमध्य रेखा है, यहाँ पे, यहाँ पे दो बार, दो बार सूर्य का प्रकाश, दो डेट ऐसे हैं जिसमें सूर्य का प्रकाश लंबवत पड़ता है, ठीक ना। सूर्य का प्रकाश यहाँ पे क्या होगा, लंबवत पड़ेगा, और जब सूर्य का प्रकाश लंबवत पड़ेगा तो यहाँ पे दिन रात की अवधि, दिन रात, ठीक है, क्या होगा, दिन रात की अवधि समान होगा, दिन रात समान, ठीक है। तो दिन रात की अवधि समान होगी। तो जब दिन रात की अवधि जिस स्थान पे समान होती है, ठीक है, दिन रात की अवधि जिस स्थान पे समान होती है उस समय को, ठीक ना, उस स्थान को, ठीक ना, हम क्या बोलते हैं, हम कहते हैं विषुव, ठीक है, विषुव। तो विषुव की स्थिति यानी दिन रात समान होने की स्थिति दोनों गोलार्धों में कहाँ पे आ रही है, भूमध्य रेखा पे आ रही है। तो इसलिए इस भूमध्य रेखा को हमने दूसरा नाम क्या दिया, विषुवत रेखा दिया, ठीक है, विषुवत रेखा। तो हम जो है देखें तो भूमध्य रेखा में ये बात हमारे सामने, ठीक है, क्लियर हुई, ठीक, कि क्यों इसे हम भूमध्य रेखा के साथ साथ क्यों हम विषुवत रेखा कहते हैं, विषुवत रेखा कहते हैं, ठीक। तो विषुवत रेखा भी कहते हैं। दूसरी बात इसका देखें, दूसरी बात, दूसरी बात तो यहां पर, यहां पर सूर्य लंबवत चमकता है, लंबवत, यहां पर सूर्य लंबवत चमकता है, ठीक। एक पॉइंट तो ये ऐड कर लेना है, ठीक है। दूसरा पॉइंट हम इसमें क्या ऐड करेंगे, दूसरा पॉइंट हम इसमें ये ऐड करेंगे बच्चों कि, कि यह जो है, यह सभी, सभी अक्षांशीय, अक्षांशीय रेखाओं में, रेखाओं में सबसे, सबसे लंबी, सबसे लंबी रेखा है, ठीक है। तो ये इतनी बात क्लियर हुई कि सभी अक्षांशीय रेखाओं में ये क्या है, ये सबसे लंबी रेखा है, ठीक। और इसकी लंबाई की बात करें तो चालीस हजार पचहत्तर, ठीक है, चालीस हजार पचहत्तर किलोमीटर, ठीक है। ये इस रेखा की क्या हुई बच्चों, ये इस रेखा की लंबाई हो जाती है, ठीक। दूसरी बात भूमध्य रेखा की, भूमध्य रेखा को महान वृत्त भी कहते हैं, भूमध्य रेखा को महान वृत्त भी कहते हैं। अब भूमध्य रेखा को महान वृत्त क्यों कहते हैं, तो देखो महान वृत्त बच्चों उसी को कहा जाता है जो, जो किसी स्थान को दो बराबर भागों में बांट दे। तो पृथ्वी को अगर दो बराबर भागों में बांटने का काम, ठीक है, कोई रेखा कर रही है तो उस रेखा को हम क्या बोलेंगे, ग्रेट सर्किल बोलेंगे, यानी बोलेंगे महान वृत्त। तो जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा ये क्या कर रही है, पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट दे रही है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, इसको महान वृत्त भी बोलते हैं। जबकि, जबकि देशांतरीय रेखा जो है, सभी देशांतरीय रेखाएं महान वृत्त हैं, समझ रहे हो? सभी देशांतरी रेखाएं बेटा महान वृत्त हैं, जबकि सभी अक्षांशीय रेखाएं महान वृत्त नहीं है। समझ रहे हो? महान वृत्त नहीं है। तो दो क्वेश्चन है बच्चों तुम लोग के सामने, और दो क्वेश्चन का आंसर मुझे दोगे। दो क्वेश्चन का आंसर क्या दोगे? पहला तो यही कि विषुवत रेखा पर सूर्य दो बार लंबवत चमकता है, तो वो दो बार जब लंबवत चमकेगा, उस लंबवत चमकने का तारीख क्या होगा, समय क्या होगा, वो तारीख मुझे बताना, ठीक। और दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन कि सभी देशांतरी रेखाएं महान रेखा हैं, ग्रेट सर्किल हैं, परंतु सभी अक्षांशीय रेखाएं ग्रेट सर्किल यानी महान वृत्त नहीं है, इसका रीजन क्या है? इस बात को बच्चों तुम लोग को बताना है कमेंट बॉक्स में, और देखते हैं ये बात कौन बताता है, ठीक है, कौन बताता है, ठीक। दूसरी बात, दूसरी बात, ये जो हमारा अक्षांशीय रेखा में भूमध्य रेखा है, इसकी एक विशेषता और है। यहां पर पृथ्वी का, पृथ्वी का घूर्णन बल, घूर्णन बल, घूर्णन बल सबसे ज्यादा होता है, सबसे ज्यादा होता है, होता है। परंतु कोरियालिस बल जो है ना बच्चों, कोरियालिस बल वो यहाँ पे जीरो हो जाता है, ठीक ना। कोरियालिस बल जो है वो यहाँ पे क्या होता है, वो यहाँ पे जीरो हो जाता है। कोरियालिस बल का प्रभाव सबसे ज्यादा कहाँ होता है, तो उत्तरी ध्रुव, ठीक ना, दक्षिणी ध्रुव, ऐसे, ठीक ना। दोनों गोलार्ध की बात करें तो फर्स्ट में उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणी ध्रुव, ठीक। तो ये बच्चों भूमध्य रेखा से कुछ पॉइंट्स थे, ठीक है, जो हमको जानने थे, ठीक। अब, अब इसमें हम लोग थोड़ा सा कुछ बातों को समझें, ठीक है, कुछ बातों को समझें। अब ये जो जीरो डिग्री, जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा है, ठीक है, जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा है, ये कितने देशों से गुजरा हुआ है, ठीक ना, ये कितने देशों से गुजरा हुआ है। तो ये बच्चों अक्षांशीय रेखा जो है ये कितने देश से गुजरा है, चाहे इसको यहीं लिख देते हैं, हम्म, ये तेरह देशों से गुजरा हुआ है, ठीक ना। भूमध्य रेखा जो है ये कितने देशों से गुजरा हुआ है, यह तेरह देशों से, तेरह देशों से गुजरा है, गुजरा है, ठीक। अब ये बात बच्चों, ये पॉइंट्स तेरह देश कौन कौन से हैं, ठीक ना, तेरह देश कौन कौन से हैं, ये पीडीएफ में ऑलरेडी है, ठीक। आपको पीडीएफ जो है दो से तीन दिन में पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा पूरा ज्योग्राफी का, समझ रहे हो, Indian geography, world geography, economical geography, दो से तीन दिनों के अंदर जो है आपको उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो तेरह देशों में याद बच्चों ये देखो हो नहीं पाता है किसी से, समझ रहे हो, याद हो नहीं पाता। तो अगर याद हो पाए तो पीडीएफ में लिखा रहेगा, उसको लिख लेना तुम लोग, देख लेना, याद हो पाए तो याद कर लेना, अदरवाइज जो है बहुत समस्या नहीं है अगर इन तेरह देशों को याद नहीं करते हो। क्यों? क्योंकि पता नहीं कब यहाँ से एक क्वेश्चन पूछेगा और इस एक क्वेश्चन के लिए हम क्या करेंगे, अपना बहुत ज़्यादा एफर्ट डालेंगे। यहाँ तक की बात ठीक है कि कितने देशों से गुजरा है, तो तेरह देशों से गुजरा है, मगर उन तेरह देश कौन कौन से हैं? इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राजील, ठीक है, युगांडा, कांगो, कांगो गणराज्य, ठीक है, Kenya, Somalia, Maldives, Indonesia, Kiribati, समझ रहे हो। तो अब ये जो साउटो में प्रिंसेप, ठीक, तो इतना तेरह देश जो है ना याद करने की जरूरत बच्चों नहीं है। देखो है क्या, अमूमन ज्यादा टीचर यही करते हैं कि नहीं सब कर लेना, नहीं, हमें उतना काम करना है जितने से, ठीक है, हम सफल हो सकें। हमें अभी इस भूगोल का डॉक्टर नहीं बनना, ज्ञानी नहीं बनना है, समझ रहे हो ना। हमें उतना जानना है जितने से हमारा काम हो सके, वरना यहाँ मुझे पढ़ाने में दिक्कत नहीं है, पॉलिटी में मैं ये बात बता चुका हूँ, ठीक है। अभी मैं इतना ही जितना बात बताया हूँ, ठीक है, आप प्रयास करना, थोड़ा देखना कि इतना जो मैंने यहाँ पे डेटा दिया है, ठीक है, इतना जो डेटा दिया है आसानी से बहुत जगह उपलब्ध नहीं है, समझ रहे हो, मगर ये जितना दिया मैंने ये अपने आप में पर्याप्त है, ठीक। तो तेरह देश हैं, तो ये बस इसी बात को तुम लोग को ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, बस थोड़ा सा आप देख लिया जाए कर्क रेखा के बारे में। कर्क रेखा तो इसकी बात करें, ये कहाँ स्थित है? यह उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध में, गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री पर स्थित है, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री पर स्थित है। ये एक आसान मगर इंपॉर्टेंट, ठीक है, पॉइंट बच्चों। दूसरी बात, यह कितने देशों से गुजरता है? तो यह सोलह, सोलह देशों से गुजरता है, गुजरता है, ठीक। अच्छा, भारत में कितने देशों से गुजरता है? तो भारत में देशों से नहीं बच्चों, भारत में कितने राज्यों से गुजरता है? तो भारत में आठ राज्यों से गुजरता है। अब ये आठ राज्य कौन हैं ये बच्चों पूछेगा, परंतु हम लोग इसको कहाँ देखेंगे? हम लोग देखेंगे भारत के भूगोल में, ठीक ना। तो भारत का भूगोल जब हम लोग देखा जाएगा तो वहां पे हम लोग इस चीज को समझेंगे, ठीक। दूसरी बात, सूर्य जो है यहां पर, सूर्य यहां पर कब लंबवत चमकेगा, कब लंबवत चमकेगा? तो ये ऐसे मैंने बनाया और ये हो गया कर्क रेखा, साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा, साढ़े तेईस, ये भी, ये मकर हो गया और ये हो गया कर्क, ठीक। तो यहाँ सूर्य जो है लंबवत चमकेगा, लंबवत चमकेगा। अब यहाँ लंबवत चमकेगा कर्क रेखा पे, तो अब देखो आगे यहाँ क्या, तो क्वेश्चन बन जाएगा कब चमकेगा, ठीक। भूमध्य रेखा वाले में दो, दो डेट मैंने तो होमवर्क दे दिया है, परंतु यहाँ पे मैं अब डेट बता दूंगा, चूंकि बहुत ज्यादा होमवर्क दे देने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कब चमकेगा सूर्य? यहाँ पर, यहाँ पर इक्कीस जून, इक्कीस जून को, को लंबवत, लंबवत चमकता है, ठीक ना। इक्कीस जून को लंबवत चमकता है, ठीक है बच्चों। और इसी, इसीलिए इक्कीस जून को बच्चों याद रखना, इक्कीस जून को उत्तरी गोलार्ध में क्या होता है, सबसे बड़ा दिन होता है, ठीक ना, सबसे बड़ा दिन, ठीक। और रात क्या होगी उत्तरी गोलार्ध में, छोटी होगी, ठीक है, छोटी होगी। और ऐसी स्थिति को, ऐसी स्थिति को हम इक्कीस जून को जब ये लंबवत चमकता है तो ऐसी स्थिति को हम क्या बोलते हैं, ग्रीष्म अयनांत, ठीक ना, ग्रीष्म, ग्रीष्म अयनांत, समर सोलिस्टिक, ग्रीष्म अयनांत, अयनांत, ठीक ना, ग्रीष्म अयनांत, समर सोलिस्टिक, ठीक। तो ये कुछ इतनी बातें बच्चों आप लोग को दिमाग में रखनी है, ठीक है। चल तो हम लोग अब जो है बढ़ेंगे इससे आगे, ठीक है, इससे आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आगे पॉइंट को। अच्छा, अब हम लोग देख लें मकर रेखा, मकर रेखा। तो मकर रेखा को देखें बच्चों, मकर रेखा को अगर हम लोग देखें तो मकर रेखा ये कहाँ स्थित है? ये दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, ठीक है, दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। दूसरी बात, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया मकर रेखा पर, मकर रेखा पर स्थित है, ठीक, मकर रेखा पर स्थित है। दूसरी बात, दूसरी बात, मकर रेखा पर, ठीक है, मकर रेखा पर सूर्य, ठीक है, मकर रेखा पर सूर्य, ठीक, लंबवत चमकता है, ठीक। अच्छा, अब मैटर आएगा लंबवत कब चमकता है, ठीक है, तो लंबवत कब, कब चमकेगा, तो इस बात को जान लो। तो ये बच्चों हो जाएगा 22 दिसंबर, ठीक ना, 22 दिसंबर। पृथ्वी की गतियां चैप्टर है अर्थ ऑफ द मोशन, उसमें हम लोग देखेंगे, ठीक ना, इन सारी चीजों को। तो 22 दिसंबर और इस स्थिति को क्या बोलेंगे हम, तो 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत चमकेगा और इस स्थिति को हम बोलेंगे जस्ट अपोजिट, ठीक है, कर्क वाले के, ठीक। उसमें क्या हम लोग ने देखा था, 21 जून जो था वो क्या था, ग्रीष्म अयनांत। तो ये जो है क्या होगा, ये होगा शीत, शीत अयनांत, शीत अयनांत, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, विंटर, विंटर सोलिस्टिक, ठीक ना, विंटर सोलिस्टिक, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं बच्चों शीत अयनांत। तो हम लोग का ये इतना पॉइंट जो है बच्चों था। अच्छा, एक बात और, मकर रेखा कुल कितने देशों से गुजरेगी, तो मकर रेखा, मकर रेखा दस, दस देशों से, देशों से होकर, होकर गुजरती है, ठीक ना, 10 देशों से होकर बच्चों ये गुजरता है। तो इतनी बात ध्यान में रखनी है।
ठीक है, इतनी बात ध्यान में रखनी है। तो ये बच्चों हम लोग का आज अक्षांश से संबंधित पॉइंट हुआ, ठीक है। और कल हम लोग देशांतर से संबंधित चीज़ों को देखेंगे। अगर किसी बच्चे को लगा हो सर बहुत ज़्यादा डिटेल में गए हैं, ठीक, तो उन लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि मैं बच्चों बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं गया हूँ। एसएससी सीजीएल प्री मेंस दोनों को मैं टारगेट करके चल रहा हूँ। एसएससी जेई, एसएससी सीजीएल के बराबर ही उसके पेपर होते हैं जेई वालों का, ठीक है। जो पेड कोर्स के बच्चे हैं वो ये बात जान लें, एसएससी सीजीएल के जो का जो लेवल है उसी के बराबर एसएससी जेई का भी पेपर होता है, समझ रहे हो बात। तो इतनी बातों को बताना बच्चों जरूरी था, बात को समझना यहाँ पे उद्देश्य ये बिल्कुल नहीं है, क्योंकि पेड कोर्स के बच्चे हो ना, यहाँ पे यूट्यूब पे हमको सब्सक्राइबर, लाइक वगैरह वगैरह बढ़ाना ये हमारा बिल्कुल भी उद्देश्य नहीं है, क्योंकि पेड कोर्स के बच्चे हैं उनका जीएस की वजह से, ठीक, रीजनिंग की वजह से, यानी नॉन टेक की वजह से सिलेक्शन रुक जाए, ठीक, तो ये मैं ये मतलब असहनीय है, ठीक है। ये बात बिल्कुल दिमाग में जो है ये पिंच करेगा कि हाँ कब दिक्कत नहीं होगी, दिक्कत तुम लोग को हो सकता है, मुझे कब नहीं होगी, जब मैंने सब पढ़ाया, अच्छे से पढ़ाया, बार बार पूछा, कहीं कोई प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है तो बताओ, ठीक, आपने बताया, हमने सारे क्वेश्चन का आंसर दिया, सब कुछ नोट्स, वीडियो, टेस्ट, तीनों में सारी बातें हैं, उसके बावजूद अगर आप जो है गलत करके आओगे, ठीक, तो वहाँ फिर जो है वो आपको ज़्यादा जो है दुख पहुंचाएगा, मुझे भी पहुंचाएगा। मुझे इस, मुझे ये दुख होगा खाली कि यार इतना मेहनत हम लोगों ने किया मगर बच्चों ने मेहनत नहीं किया, मैंने तो किया, बच्चों ने नहीं किया, तो अपने आप को गिल्टी तो नहीं फील होगा, मगर तुम लोग की मेहनत ना करने पे उस पे मुझे दुख होगा, समझ रहे हो। तो इसलिए यहाँ पे, यहाँ पे पेड कोर्स के जो बच्चे हैं उनको पूरा पूरा उनका ध्यान रखा जा रहा है कि सिलेक्शन उनका कैसे होगा, मेन फोकस इस बात पे है, समझ रहे हो ना। चैनल कैसे आगे जाएगा वगैरह वगैरह, इस बात पे कोई फोकस नहीं है, समझ रहे हो। इस वजह से पूरा तुम लोग पॉलिटी पढ़ चुके, ठीक, ज्योग्राफी भी पढ़ रहे हो, कभी मैंने आज तक नहीं बोला चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक करो वगैरह वगैरह, ठीक, कभी मैंने नहीं बोला है, समझ रहे हो। तो ये बच्चों इतना बताना जो है जरूरी था, समझ रहे हो। तो सीजीएल लेवल पे जाओगे तो इतना बताना जरूरी है, ठीक है, जेई वालों का और जरूरी, ठीक। तो ये इतनी बात तुम लोग याद रखो, वीडियो एक बार, एक से दो बार देख लेना, कहीं कोई प्रॉब्लम होगी मुझसे पूछ लेना, कमेंट में पूछ लेना, मैं सारे क्वेश्चन के आंसर दे दूंगा। कल हम लोग देशांतर रेखा जब देखेंगे तो उसमें देशांतर रेखा देखने के साथ साथ ये देखो, ये मैं यहाँ पे कर्क रेखा, ठीक है, सॉरी विषुवत रेखा, कर्क रेखा, ठीक, फिर इसके ऊपर साढ़े छाछठ डिग्री आर्कटिक रेखा, ठीक है, और ये उत्तरी ध्रुव, ठीक है, यही चीज़ एकदम सेम नीचे। तो कुछ इस तरह से कल मैप बनवाऊंगा और बनवा के पूरा यहाँ पे इसका नामकरण करूंगा और वहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाएगा और क्वेश्चन में कल मैं तुम लोग को यहाँ बताऊंगा 30 से 35 डिग्री पे अश्व अक्षांश, ठीक ना, अश्व अक्षांश। अच्छा, ये जो है इस बात को रुको मैं यहाँ यहाँ मेंशन कर देता हूँ, ठीक ना, चूंकि अक्षांश हम लोग पढ़ रहे हैं तो ये बात यहाँ पे मेंशन कर देने लायक है कि अक्षांशीय रेखा, ठीक है, अक्षांशीय रेखा। तो यहाँ पे एक बात आ, लिखना आ, सही होगा, क्या बात, तो यहाँ बच्चों देखो छोटे में यहाँ लिख देता हूँ कि तीस से तीस से पैंतीस, तीस से पैंतीस डिग्री के मध्य मध्य को मध्य को अश्व अश्व अक्षांश अश्व अक्षांश कहते हैं, अक्ष अश्व अक्षांश कहते हैं, ठीक है। अच्छा, ये अश्व अक्षांश क्या है, देखो बच्चों इसको यहां समझ लेते हैं, ठीक ना, यहां समझ लेते हैं। जैसे देखो, ठीक, जैसे मान लो यहां मैंने कहा ये जीरो से जीरो से पैंतीस, ठीक ना, ये मैंने कहा ये जीरो से पैंतीस तक का ये एरिया है। तो जीरो से पैंतीस तक का जो अक्षांश है इसी को हम कहते हैं, इसी को हम बोलते हैं अश्व अक्षांश, ठीक ना, इसी को हम बोलते हैं अश्व अक्षांश, अश्व अक्षांश, ठीक। यही स्थिति यहां देख लें तो इस वाले को मान लो जीरो से पैंतीस डिग्री, ठीक, तो ये क्या हो गया अश्व अक्षांश। समस्या है कि सर अश्व अक्षांश क्यों बोलते हैं, ठीक ना, अश्व अक्षांश, हॉर्स लैटिट्यूड। अब ये हॉर्स लैटिट्यूड क्यों है, देखो बच्चों होता क्या था ना, जो व्यापारी होते थे, व्यापारी समुद्र में व्यापार करते थे, तो व्यापार करने के क्रम में बात को समझना थोड़ा पहले, आज की डेट में ना हमारे हमारे वहाँ बाइक है, ठीक है, कार है, ट्रेन है, हेलीकॉप्टर है, वगैरह वगैरह। परंतु एक समय ऐसा था कि जब बाइक वाइक जैसी चीज़ें नहीं होती थी और जो ट्रेवल करना होता था वो ट्रेवल कैसे होता था, वो ट्रेवल होता था घोड़ों के द्वारा, तो दूसरे देश से लोग अगर भारत में या कहीं किसी और देश में जाते थे तो उनको समुद्र के रास्ते जाना पड़ता था। तो इस समुद्र में जब जीरो, जीरो से पैंतीस यहाँ जब पहुँचते थे ना, तो यहाँ पे हवाओं का दबाव बहुत ज़्यादा हो जाता था। हवाओं का दबाव इतना ज़्यादा हो जाता था कि नाव पे जो घोड़े लादे रहते थे, ठीक, तो मान लो बड़ा नाव है, अब उस पर बीस घोड़े लाद रखे हैं, अब भारी हो गया है, हवा का दबाव भी है, अब आगे नहीं बढ़ पा रहा है। तो इस वजह से क्या होता था, उन घोड़ों को समुद्र में फेंक दिया जाता था, ठीक है। तो इसी अक्षांश पे फेंका जाता था, इस वजह से इस अक्षांश का नाम क्या पड़ा बच्चों, तो पड़ा अश्व अक्षांश। दूसरी बात, सूर्य कभी भी, सूर्य कभी भी साढ़े तेईस डिग्री से, साढ़े तेईस डिग्री से कर्क रेखा जो है भाई, हमने अगर कहा कि साढ़े तेईस डिग्री पे कर्क रेखा और यहीं नीचे साढ़े तेईस डिग्री पे मकर रेखा, मकर रेखा, ये क्यों साढ़े तेईस पे कर्क जो है साढ़े तेईस, मकर साढ़े तेईस, साढ़े वाले चक्कर क्यों पाल लिए? साढ़े वाला चक्कर नहीं पालना चाहिए था, सीधे चौबीस कर दी होते। नहीं, नहीं कर सकते चौबीस। क्यों? क्योंकि बच्चों देखो, सूर्य जो है कभी भी साढ़े उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री जो कर्क रेखा है उसके ऊपर नहीं जाता है। लंबवत कहाँ आखिरी बार चमकेगा, वहीं साढ़े तेईस डिग्री पे ही चमकेगा। समझ रहे हो, साढ़े तेईस डिग्री पे ही चमकेगा। और दक्षिण गोलार्ध में जो है साढ़े तेईस डिग्री जो मकर है वहां लंबवत चमकेगा, उसके नीचे लंबवत ये नहीं चमकता, उसके नीचे नहीं जाता है। इस वजह से, इस वजह से साढ़े तेईस का ये सिस्टम बनाया गया। और लंबवत चमकने में सूर्य का, ठीक है, मौसम में रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस वजह से, इस वजह से ये कर्क रेखा मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री पे क्या किए गए, स्थापित किए गए। सब काल्पनिक है, बैहम ने बनाया, ठीक है, इन अक्षांशीय रेखाओं को, ठीक है। और पृथ्वी की आकृति जो है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं जियोइड, यानी भू आक, ठीक। ये बैहम ने बनाया। ये इतनी बातें बच्चों याद रखो, खुद से प्रयास करो कि देखो, पीडीएफ देखो, ठीक है, दो तीन दिन में पीडीएफ मिल जाएगा, पीडीएफ देखो और वीडियो देखो, खुद से हैंड रिटन नोट्स बनाओ। हैंड रिटन नोट्स बनाने के तुम्हारे फायदे क्या होंगे? हैंड रिटन नोट्स जब बनाओगे ना, तो क्लास खत्म होने के बाद, पूरा ये सब्जेक्ट खत्म होने के बाद जब तुमको रि-, रिवाइज करना होगा तुम्हारा विषय, तो पता है ये पूरी ज्योग्राफी, पूरी ज्योग्राफी की नोट्स जो बनेगी, तीनों ज्योग्राफी, ठीक है, तुमको रिवाइज करने में मैक्सिमम लगेंगे वन वीक। सोच लो, अभी दे दिया जाए तो एक, दो महीना तीन महीना लगा दोगे, मगर उस समय वन वीक सफिशिएंट होगा, ठीक। तो ये बात बच्चों अब ध्यान में रखना, आगे हम लोग जो है देशांतर देखेंगे, ठीक है, और भी जो चैप्टर हमको आगे पढ़ाने, सारी चीज़ों को अब आगे देखेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास को बच्चों यहीं पे रोकते हैं, फिर हम लोग नेक्स्ट डे की क्लास में मिलते हैं, ठीक है।